YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आगे बढ़ते हैं। Haryana के खेल मंत्री Anil Vij के एक बार फिर से अपने सुर जो है उन्होंने बदल लिए हैं। अब Anil Vij खिलाड़ियों के हितों की बात करते नजर आ रहे हैं। विज ने खेल के क्षेत्र में बड़े बदलाव की बात भी कही है। Anil Vij ने यह भी कहा कि हॉकी खिलाड़ियों समेत अन्य जितने भी खिलाड़ी हैं उनको Haryana सरकार जल्द ही नौकरी देने वाली है और इस प्रस्ताव को कैबिनेट से मंजूरी भी मिल चुकी है और जल्द ही नौकरियों के लिए विज्ञापन निकाले जाएंगे। विज ने Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की है, क्या कुछ कहना था इस बारे में और क्या कुछ जानकारी उन्होंने दी है, आइए जानते हैं।
सरकार और खिलाड़ियों के बीच लगातार तनाव रहा, लेकिन आखिरकार सरकार ने अपनी स्पोर्ट्स पॉलिसी में बदलाव किया और दरअसल अब ये फाइल, अ, खेल मंत्री के द्वारा मुख्यमंत्री को भेजी गई है और इस फाइल में क्या नया है इसके विषय में जानते हैं Anil Vij से। अ, विज साहब, अ, पहले बड़ा टकराव की स्थिति रही, अ, जब भी सरकार कोई नया अनाउंसमेंट करती है खिलाड़ी सरकार के विरोध में उतर आते हैं। दरअसल क्या खिलाड़ियों से बातचीत करके कोई पॉलिसी नहीं बनाई जा सकती?
ये जो हमने खेल नीति बनाई थी, ये सभी खिलाड़ियों को बात करके उनको बिठाकर उनके विचार लेकर ही ये खेल नीति बनाई गई थी। लेकिन फिर भी हमेशा सुधार की गुंजाइश रहती है। समय समय पर जैसी स्थिति उत्पन्न होती है तो उसी के आधार पर जो हमारी खेल नीति अभी तक है उसमें ये प्रावधान था कि हम प्राइजेस केवल उन्हीं को देंगे जो दो शर्तें पूरी करते हों। एक तो Haryana का वो डोमिसाइल हो और दूसरा वो Haryana की तरफ से नेशनल गेम्स खेला हुआ हो। अब मैंने ये प्रपोज़ किया है कि जो ये क्लॉज है कि Haryana की तरफ से नेशनल गेम्स में खेला हुआ हो, इसको विड्रा कर लिया जाए और केवल एक ही शर्त रह जाए कि वो Haryana का डोमिसाइल हो, तो फिर जो भी होगा उसको इनाम देंगे जो Haryana का डोमिसाइल होगा। तो उससे जो मौजूदा थोड़े कुछ खिलाड़ियों की शिकायत थी वो भी दूर हो जाएगी।
मुख्यमंत्री कहते हैं कि जो भी आपकी तरफ से पॉलिसी बनाई जाती है उनको जानकारी नहीं होती और उसके बाद वो अपने विशेष अधिकार का उपयोग करके कहते हैं कि इस पॉलिसी को फिलहाल रोक दिया जाए। तो क्या लगता है कि क्या मुख्यमंत्री को पूरे मामले की जानकारी नहीं होती या दरअसल वो जान करके इग्नोर कर देते हैं?
नहीं नहीं, कोई भी पॉलिसी बनती है वो बिना मुख्यमंत्री की सहमति के तो बन ही नहीं सकती है।
हम तो प्रपोज करते हैं और फाइनल अप्रूवल तो मुख्यमंत्री से ही मिलती है और ये जो पॉलिसी है ये भी मुख्यमंत्री जी को मैंने फाइल भेज दी है और मुझे उम्मीद है कि इस पर ज़रूर स्वीकृति मिलेगी और इसकी कैबिनेट से अप्रूवल करानी पड़ेगी और वो कैबिनेट से अप्रूवल करवाई जाएगी।
हुड्डा साहब कहते हैं कि हमने सबसे ज़्यादा खिलाड़ियों को नौकरी दी। मौजूदा भाजपा सरकार ने अपने साढ़े तीन साल के कार्यकाल में मात्र तीन नौकरी दी, वो भी खिलाड़ियों को कोटे से, और जबकि कहा गया कि वो बहुत सी नौकरियाँ देंगे, तो आखिर साढ़े तीन साल में केवल तीन नौकरी, तो वो उसका एवरेज लगा के बताते हैं कि सरकार ने किया तो कुछ भी नहीं।
ये जो हमारे पास तीन सौ एप्लीकेशनें आई हुई हैं ये उन्हीं के राज की आई हुई हैं जिनको नौकरी नहीं मिली है और अब हमने हमारी कैबिनेट से अप्रूव हो गई पॉलिसी नौकरियाँ देने की और अब जल्दी ही उसकी नोटिफिकेशन जारी हो जाएगी और अखबार में विज्ञापन निकालेंगे, जो जो एलिजिबल होंगे उन सारों को नौकरियाँ देंगे। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट पॉलिसी बना दी हमने अब तो।
ये माना जाए कि अभी और आपके बीच में और मुख्यमंत्री के बीच में अभी कोई तनाव नहीं, क्योंकि आप जो फाइल भेजते हैं वो हमेशा जाके अटक ही जाती है और बड़ा समय लगाती है वहाँ से निकलने में, तो दिक्कतें कहाँ पैदा हो रही हैं सर? आखिर क्यों सहयोग होकर सरकार नहीं चल पा रही?
नहीं नहीं, कोई तनाव नहीं है, मुख्यमंत्री जी के साथ अपनी बहुत अच्छी दोस्ती है।
उनके समर्थन में अगले चुनाव लड़ने की तैयारी है आपकी?
हाँ, अमित शाह जी घोषणा कर चुके हैं कि अगले मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी खट्टर ही होंगे।
तो क्या लगता है स्थिति क्या रहेगी, कुछ बदलेगा या बड़ी टाइट पोजीशन रहने वाली है भाजपा की?
नहीं नहीं, बहुत अच्छा रहेगा और अब से भी ज़्यादा सीटें आएंगी।
तो ये थे Anil Vij जी जो साफ तौर पे कह रहे थे कि आने वाली जो सत्ता है वो फिर दोबारा उनकी होगी और जाहिर तौर पे युवाओं के लिए और रोजगार के बहुत से अवसर हैं जो भी आने वाले समय में मिलेंगे। कैमरामैन वैभव के साथ कुमार रमेश, Khabrain Abhi Tak, चंडीगढ़।